बाहुबली और मऊ सदर विधायक मुख्तार अंसारी को जेल से न छोड़ने पर सीएम योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी देने वाले आरोपी को हजरतगंज पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी एटा का रहने वाला एक ट्रक ड्राइवर है, जिसने मुख्तार को जेल से न छोड़े जाने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए धमकी भरे मैसेज Dial एक सौ बारह टीम के पास भेजे थे। पुलिस कमिश्नर सुजीत पांडे ने शनिवार सुबह जानकारी दी कि nine six nine six seven five five one one three number से किसी अज्ञात बदमाश ने बुधवार को यूपी एक सौ बारह सेवा के व्हाट्सएप नंबर पर कई धमकी भरे मैसेज भेजे। इसमें मुख्यमंत्री के लिए अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हुए बाहुबली मुख्तार अंसारी को चौबीस घंटे के अंदर जेल से आज़ाद करने की बात कही गई थी। मैसेज भेजने वाले ने धमकी दी थी कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो शुक्रवार पच्चीस सितंबर तक योगी सरकार मिटा दी जाएगी। हजरतगंज थाने में तैनात इंस्पेक्टर अंजनी कुमार पांडे ने इस मामले में मुकदमा दर्ज कराया था। आपको बता दें कि योगी सरकार ने राज्य में ऑपरेशन क्लीन और ऑपरेशन नेस्त नाबूद चला रखा है। इसके तहत पुलिस और प्रशासन प्रदेश के माफिया और बाहुबलियों पर नकेल कसने के लिए लगातार कार्रवाई कर रहे हैं। सरकार का मकसद यूपी में संगठित अपराध को पूरी तरह खत्म करना है। इस कड़ी में बाहुबली अतीक अहमद और माफिया मुख्तार अंसारी के अवैध साम्राज्य और उनके गैंग्स के खिलाफ कार्रवाई जारी है। अतीक की लगभग तीन सौ करोड़ रुपए की संपत्ति प्रशासन जमींदोज कर चुका है। वहीं मुख्तार की भी सौ करोड़ रुपए की अवैध संपत्ति पर बुलडोजर चल चुका है।